तेईस अगस्त को मोदी कौन सा ऐसा दो काम करने वाले हैं, दोस्त पुतिन की नींद उड़ जाएगी। क्या है मोदी की नई नीति जिससे भारत को होगा तगड़ा फायदा? चीन पाकिस्तान होंगे परेशान, जयशंकर ने ऐसा क्या दिमाग लगाया? सीआईए का भी दिमाग चकराया, बाइडेन का बिगड़ा मिजाज। छियानवे घंटे बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ऐसा क्या करने वाले हैं जिस पर पूरी दुनिया की नजर है। खासकर मोदी के दोस्त पुतिन की भी नींद उड़ने वाली है। जैसा मोदी ने लक्षद्वीप में एक तस्वीर क्लिक करवाकर मालदीव की नींद उड़ा दी थी, वैसे ही इस बार अगले तीन दिनों में कुछ ऐसा करने वाले हैं जो दुनिया की तीन बड़ी महाशक्तियों के बड़े बड़े विद्वानों को भी समझ नहीं आ रहा है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि मोदी इस कदम से मोदी पुतिन की दोस्ती में दरार आ सकती है, तो वहीं कुछ लोग कह रहे हैं कि मोदी की इस नई नीति से पुतिन को जबरदस्त फायदा मिलेगा। भारतीय विदेश मंत्रालय से मिली जानकारी के मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 23 अगस्त को यूक्रेन के दौरे पर जाने वाले हैं। ये वही यूक्रेन है जिससे रूस करीब ढाई साल से जंग लड़ रहा है। अब अगर आपके दुश्मन के घर आपका दोस्त जाए तो नाराजगी तो बढ़ेगी ही, पर वैश्विक मामलों में ऐसा कम ही होता है। इससे पहले मोदी रूस भी गए थे, जिसका विरोध अमेरिका ने किया था। खुद यूक्रेन भी इस बात से नाराज था कि मोदी ने पुतिन को गले क्यों लगाया, लेकिन उसी यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की अब मोदी को अपने यहां पर बुला रहे हैं। फिर मोदी वहां जा क्यों रहे हैं, यह समझना बेहद जरूरी है। मोदी क्यों जा रहे हैं यूक्रेन? तेईस अगस्त को यूक्रेन में फ्लैग डे होता है, उस दिन मोदी मेहमान बनकर जा रहे हैं। दोनों देशों के बीच में कई बड़े समझौते पर हस्ताक्षर होने की संभावना है। द्विपक्षीय और बहुपक्षीय सहयोग पर बात होगी, युद्ध पर भी चर्चा हो सकती है। अगर युद्ध पर चर्चा हुई तो फिर मोदी शांति का प्रस्ताव रख सकते हैं। यूक्रेन अगर शांति प्रस्ताव मानता है तो फिर मोदी का कद और बढ़ेगा। अगर भारत ने युद्ध रुकवा दिया तो फिर चीन और पाकिस्तान की हवा खराब हो जाएगी। लेकिन ये इतना आसान नजर नहीं आता है, क्योंकि इससे पहले मोदी फोन पर भी जेलेंस्की से बातचीत कर चुके हैं। पर हर बात इस मुद्दे पर टल गई कि जब रूस नहीं माना तो हम क्यों माने। लेकिन कई एक्सपर्ट ये कहते हैं कि रूस और यूक्रेन दोनों को अब ये बात समझ आ चुकी है कि जंग में हम एक दूसरे को नुकसान पहुंचा रही हैं, किसी का कोई फायदा नहीं होने वाला है। यूक्रेन को भी ये बात पता चल गया है कि नाटो देश में शामिल होने की जिद अगर छोड़ देता तो फिर रूस अपने पांव पीछे खींच सकता था, और इसके संकेत पहले भी यूक्रेन को दे चुका है। पर सवाल यह है कि क्या इससे अमेरिका नाराज नहीं होगा? जो अमेरिका खुलकर यूक्रेन की मदद कर रहा है, क्या वो यूक्रेन की इस कदम का साथ देगा? पुतिन के लिए दोहरी नाराजगी वाली बात यह भी है कि मोदी यूक्रेन जाने से पहले पोलैंड के दौरे पर भी जा रहे हैं। 21 और 22 अगस्त को मोदी पोलैंड में होंगे। पोलैंड चूंकि नाटो का बड़ा सदस्य देश है और इसकी भी रूस से दुश्मनी है, इसीलिए पुतिन की नजर इस बात पर होगी कि मोदी रूस के दो दुश्मन देशों में जाकर कौन सी डील करते हैं। अगर ये पहले का दौरा होता तो शायद भारत के प्रधानमंत्री ऐसा कदम नहीं उठाते, क्योंकि अभी भी कई एक्सपर्ट मोदी को यूक्रेन जाने से रोकना चाहते हैं। पर जयशंकर की कूटनीति, जिसका तोड़ दुनिया में फिलहाल किसी के पास नहीं है, उसके आगे कोई भी देश कुछ खास बोलने की हालत में नहीं है, क्योंकि अमेरिका को यह बात अच्छी तरह से पता है कि अगर हमने तेल खरीदने वाले मुद्दे की तरह इस बार ज्यादा बोल दिया तो फिर जयशंकर वो कुंडली निकाल कर लाएंगे जिसका पता शायद कईयों को नहीं होगा। रूस की मीडिया एजेंसी स्पुतनिक जब यह दावा करती है कि भारत में मोदी सरकार को अमेरिका के सीआईए एजेंट से खतरा है, तो यह साफ समझ आता है कि दुनिया के बड़े लेवल पर कुछ ऐसा चल रहा है जिसकी कहानी आम जनता तक आसानी से नहीं पहुंच रही है।
एक तरफ रूस और यूक्रेन की अलग कहानी चल रही है तो वहीं दूसरी तरफ इजराइल और फिलिस्तीन का विवाद है, जिसे नहीं रोका गया तो एक दिन बड़ा रूप ले सकता है। इसलिए मोदी के इस दौरे से सबसे ज्यादा उम्मीद लोगों को यही होगी कि ये विवाद किसी तरह से थमे। पर सवाल है कि क्या मोदी ऐसा करने में कामयाब हो पाएंगे?